Cricket में आए Electra stump, Out होते ही लग जाएगी आग, एम्पायर जैसा करेंगे काम। क्रिकेट इतिहास में Electra स्टंप की शुरुआत हुई है। ऑस्ट्रेलिया में चल रही बिग बैश लीग के मौजूदा सीजन में इन Electra स्टंप का अनावरण किया गया। बीबीएल में क्रिकेट फैंस इन स्टंप को देखकर काफी खुश हैं, क्योंकि इंटरनेशनल क्रिकेट के मौजूदा समय में अभी केवल एलईडी लाइट वाले स्टंप चल रहे हैं। Electra stumps का उपयोग महिला बीबीएल में किया गया था। अब उनका उपयोग पहली बार बिग बैश लीग में एडिलेड स्ट्राइकर्स और सिडनी सिक्सर्स के बीच मुकाबले में हुआ था। इस बारे में ऑस्ट्रेलिया के पूर्व दिग्गज क्रिकेटर मार्क वॉ ने कहा कि ये रंगीन Stumps फैंस और क्रिकेटरों के लिए एक तरह से क्रिसमस का गिफ्ट है। Electra स्टंप की शुरुआत अब क्रिकेट जगत में बड़ी शुरुआत के तौर पर देखी जा रही है। स्टंप में पांच अलग-अलग रंग हैं। मैच के दौरान होने वाले विभिन्न परिणामों के लिए स्टंप इन पांच रंगों को दिखाता है। रंग या तो आउट होने, चौका या छक्का, नो बॉल और ओवरों में बदलाव का संकेत देते हैं। उदाहरण के लिए जब कोई विकेट गिरता है तो तीनों स्टंप लाल हो जाएंगे और फिर आग लग जाएगी। इसी बीच जब नो बॉल होगी तो स्टंप लाल और सफेद रंग स्क्रॉल करते हुए दिखाई देंगे। एक ओवर पूरा होने पर स्टंप नीले और बैंगनी रंग में स्क्रॉल हो जाएंगे। अगर कोई चौका लगेगा तो फ्लैश अलग-अलग रंगों का होगा, वहीं यदि छक्का लगेगा तो रंग स्क्रॉल होंगे। कुल मिलाकर क्रिकेट का कलेवर बदलने वाला है। कुल मिलाकर स्टंप के रंग एक तरह से एम्पायरिंग भी करेंगे। चूंकि बिग बैश लीग में ये स्टंप देखने को मिल रहे हैं, ऐसे में एक बड़ा सवाल ये है कि क्या ये स्टंप आईपीएल में देखने को मिल सकते हैं? आईपीएल और इंटरनेशनल क्रिकेट में फिलहाल एलईडी लाइट वाले स्टंप यूज हो रहे हैं। तो इस बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.